नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। आप हार्दिक को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, सच्चिदानंद स्वरूप सदगुरु महाराज, सत्य पुरुष, वो मार्ग महापुरुष जो ज्ञान का अनुभव कराते हैं, उस महापुरुष का प्रेम सुख दुख में एक समान रहता है, सब अवस्था में हमारे अनुकूल रहता है, उनकी कृपा हमारे ऊपर बरसती है। हृदय का एकमात्र विश्राम स्थल है वो प्रेम है। और वृद्धावस्था में भी उस आत्मरस को सुखाया नहीं जा सकता और नहीं वो सूखता है। वृद्धावस्था उसको सुखा नहीं सकती। समय के बदल जाने के बाद भी वो नहीं बदलता। कोई निराला ही भाग्यवान इस दिव्य प्रेम का गुरु महाराज जी की कृपा से सत्संग सुमरण सेवा से अनुभव करता है। और ये जब प्रेम अनुभव आ जाता है तो परमात्मा तो भीतर विराजमान है भाई, फिर क्या बचता है। ओम नमो नारायण। अब मैं बात करूंगा 24 जनवरी 2024 की राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। पौष मास शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी, विक्रम संवत 2080, माघ मास की 11 प्रविष्टि, सक्षम 1945 माघ 4, तदनुसार बुधवार 24 जनवरी 2024। सूर्यकालीन तिथि चतुर्दशी है। तिथि का समाप्ति काल है वो रात्रि नौ बजकर उनचास मिनट, अगली तिथि पूर्णिमा हो। सूर्यकालीन योग वैधृति योग है। योग का समाप्ति काल सुबह सात बजकर चार मिनट, अगला योग विषकुंभ होगा। सूर्यकालीन करण गर करण है। करण का समाप्ति काल सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट, अगला करण वणिज होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र पुनर्वसु नक्षत्र है। नक्षत्र स्वामी बृहस्पति देव है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है 25 जनवरी सुबह आठ बजकर सोलह मिनट, यानी आज चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्रों में संचरण करेंगे। चंद्रदेव मिथुन राशि में है। कैसा रहेगा आज आपका भाग्य, कितना प्रतिशत आपको लाभ का संकेत दे रहा है, क्या करे और क्या नहीं करे, क्या है शुभ रंग, क्या है शुभ अंक और क्या करे उपाय, ये सब कुछ आपके राशि के बारे में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आज का ग्रह योग है। प्रातःकालीन लगन मकर लगन, मकर राशि में सूर्यदेव, मिथुन राशि में चंद्रदेव, धनु राशि में मंगलदेव, बुधदेव और शुक्रदेव, मेष राशि में बृहस्पति देव, कुंभ राशि में शनिदेव, मीन राशि में राहुदेव, कन्या राशि में केतुदेव। यह है ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 24 जनवरी 2024 का मैंने राशिफल लिखा है। दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पचपन मिनट तक दो मुहूर्त है, यानी आज अभिजीत मुहूर्त नहीं है। तो ये जो 43 मिनट है, ये 43 मिनट आज कोई भी शुभ कार्य इस समय में नहीं करे।
न मना रहे। मित्रों साथियों, किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए चौगड़ियों का अपना महत्व है। शुभ का चौगड़िया, लाभ का चौगड़िया और अमृत के चौगड़ियों में यदि आप शुभ कार्य संपन्न करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आज का अमृत का चौगड़िया सुबह आठ बजकर तैंतीस मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर तिरपन मिनट, शुभ का चौगड़िया सुबह ग्यारह बजकर तेरह मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर तैंतीस मिनट, लाभ का चौगड़िया शाम चार बजकर तैंतीस मिनट से लेकर शाम पांच बजकर तिरपन मिनट पर रहेगा। तो जो शुभ कार्य है वो सुबह आठ बजकर तैंतीस मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर तिरपन मिनट तक, या फिर सुबह ग्यारह बजकर तेरह मिनट से लेकर बारह बजे तक, या फिर शाम को चार बजकर तैंतीस मिनट से शाम पाँच बजकर तिरपन मिनट में करेंगे तो अच्छा रहेगा। आज का जो राहु काल है वो दोपहर बारह बजे से लेकर डेढ़ बजे तक है। राहु काल का शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया, ये सलाह मेरी मर्जी। आप यात्रा पूर्व दिशा की ठीक रहेगी और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व साबुत धनिया चबाते हुए यात्रा पे जाएंगे तो यात्रा में कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है और इस समय यात्रा के अति आधुनिक साधन है, इसलिए किसी भी दिशा में आप यात्रा करें मेरा कोई प्रतिबंध नहीं। हाँ, जब आप आज यात्रा के लिए घर से बाहर निकले तो पहले सात कदम पूर्व दिशा की ओर जाए, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, कष्ट कम आएगा। न मना मित्रों, लेकिन मैं आपसे जानकारी देना कि ये जनरल प्रोडक्शन है। आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली को दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आपके बारे में सही जानकारी आपकी जन्म कुंडली से मिलेगी। तो मेरा निवेदन है, नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। अवश्य मैं आपको सहयोग करूंगा। हाँ, जो फोन उठाएंगे वो आपसे कहेंगे कि गुरु महाराज जी से, daati maharaj से बात करनी है तो आपको गौ सेवा करनी होगी। मित्रों और साथियों, मेरा संपूर्ण जीवन गौ गौ सेवा के लिए, मेरी गायें सुखी रहे, मैं ये कार्य करता हूँ। समयकाल परिस्थितियां हमेशा एक सी नहीं रहती साथियों। मेरी आर्थिक स्थिति इस समय थोड़ी सी कमजोर है और मेरे पास गायें हैं, मेरी गायें सुखी रहे, मैं आप लोगों की सेवा में हूँ। तो ये मेरा आदेश भी लोगों को है कि लोगों से कहिएगा गायों की सेवा करें। तो जो लोग आपको फ़ोन पर कहते हैं कि गायों की सेवा करें तो उसको अदरवाइज मत लीजिएगा, ऐसा मेरा ही निर्देश है। लेकिन मैं धन कमाना नहीं चाहता हूं, नहीं मुझे धन चाहिए। वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए मेरी गायें सुखी रहे, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आठ बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक की होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। चौबीस जनवरी आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। चौबीस जनवरी आपका जन्मदिन या शादी की सालगिरह, तो ये जो उपाय बताने जा रहा हूं ये वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपका जन्मदिन है तो इस उपाय उपाय को आप स्वयं खुद करें, और यदि आपकी शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें। आज के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत ग्यारह मोदक ले, प्रत्येक मोदक पर प्रत्येक मोदक पर एक शमी वृक्ष का पत्ता रख दें। श्रद्धापूर्वक गणपति का पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें, एक सौ आठ बार गणेश गायत्री का जाप करें। तत्पश्चात ये मोदक गणपति के चरणों में अर्पित कर लीजिए। आज के दिन एक सौ आठ शमी वृक्ष के पत्ते ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र का जाप करते गणपति को अर्पित करते हैं तो कैरियर, कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय संबंधी संपूर्ण विघ्न, बाधाएं, परेशानी से छुटकारा मिलेगा। ये उपाय हर बुधवार को करें और साल भर करिएगा, आपके लिए उपाय बड़ा उत्तम रहेगा। नमन है। अब मैं बात करूंगा आपके राशिफल की। ये जो राशिफल है वो आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए। और सबसे पहले बात करूंगा मैं मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए चंद्रदेव तीसरे भाव में संचरण करें और तीसरे भाव में चंद्रदेव पुनर्वसु नक्षत्र यानी बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करें। समय शुभ और अनुकूल है। स्वास्थ्य और पराक्रम बढ़ेगा, मनोभिलाषाओं की पूर्ति होगी, मनोबल मजबूत होगा, कार्य से संबंधित अनुकूल समाचार मिलेंगे, धन वृद्धि के अवसर मिलेंगे, आपकी सफलता समाज में चर्चा का विषय बनेगी, सुयश और अधिकारों की प्राप्ति होगी, शिक्षा के क्षेत्र में आना आशानुकूल उन्नति होगी, प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता मिलेगी, परिश्रम द्वारा किए गए कार्यों में शुभ परिणाम मिलेंगे, नवीन व्यवसायिक अनुबंध लाभप्रद रहेंगे और सभी मनोकामना पूर्ण होगी। क्या करें? चल अचल संपत्ति के कार्य आज निपटा लीजिए। क्या ना करें? अनावश्यक किसी से अपेक्षा ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग गुलाबी। भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत है। मेष राशि वालों, आज किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को सूखे भोजन का दान देना उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं वृषभ राशि। दूसरे भाव में चंद्रदेव, दूसरे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करें, आर्थिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी, रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी, पारिवारिक समन्वय बहुत अच्छा रहेगा और पारिवारिक समन्वय की वजह से सामाजिक सेवाओं का अवसर मिलेगा और समाज में आपका वर्चस्व रहेगा, पारिवारिक सहयोग बना रहेगा, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा। लेकिन बहुत जरूरी है, ताते उपाव पसारिए जाते लंबी सौ। अपनी मर्यादाओं और अपने अधिकारों का ध्यान रखें और अधिकारों का दुरुपयोग भी नहीं करें। कर्मचारियों और सहकर्मियों का पूर्ण सहयोग मिलेगा, लेकिन युवाओं को अपने वाणी और व्यवहार में थोड़ा सा संयमित रखना होगा। अनजान लोगों से मित्रता नहीं करें। राजनीति का क्षेत्र, अर्थशास्त्र, लॉ संबंधी विषय में युवाओं को अच्छा प्रदर्शन करने का मौका मिलेगा। क्या करें? समय और धन का सदुपयोग करें। क्या ना करें? पारिवारिक आवश्यकताओं को अनदेखा न करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग नीला।
भाग्य आपके पक्ष में 60% लाभ का संकेत है। वृषभ राशि वालों, आज श्रद्धानुसार मिश्री गरीब लोगों में बांटना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं मिथुन राशि। लगन भाव में आज चंद्रदेव और लगन भाव में चंद्रदेव पुनर्वसन यानी बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करते समय शुभ और उत्तम है। मान सम्मान बढ़ेगा, आर्थिक इसमें सुधार होगा। यदि आप नौकरी है तो उच्च अधिकारियों और बॉस का सहयोग अच्छा रहेगा। व्यवसायिक प्रयास में सुखद परिणाम मिलेंगे और बाधा और परेशानी से राहत महसूस करेंगे। कंपटीशन में युवाओं को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, साहस और मनोबल बढ़ेगा, रुके हुए काम बनेंगे, अर्थ संबंधी समस्या का समाधान मिलेगा और विद्यार्थियों को आज शानदार समय शिक्षा के क्षेत्र में सफलता हासिल होगी। क्या करें? नए लोगों से संपर्क बढ़ाए, लाभ होगा। क्या ना करें? दूसरों के अहित के लिए कोई कार्य नहीं करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपकी पक्ष में 80% लाभ का संकेत है मिथुन राशि वालों। गणेश गायत्री का जितना हो सके आज जाप करिएगा, परेशान से छुटकारा मिलेगा। न मना रहे। अब मैं बात करूंगा कर्क राशि के लिए, उससे पहले एक छोटा सा उपाय। कुछ लोगों ने कहा सब पारिवारिक समस्याओं का निवारण हो, व्यापारिक संबंधों में सुधार आए, क्या उपाय करें? बुधवार के दिन सूर्य उदय से ठीक 12 मिनट पहले श्रद्धापूर्वक अपने इष्ट देवता का पूजन करें, गणपति का पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें। गणपति के श्री चरणों में नीले 108 के पुष्प अर्पित करने के बाद शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए और वहीं बैठकर ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र की 3 माला जाप करें। और आज किन्नर को राहुकाल के दौरान 24 हरी चूड़ियों का दान दे देना, परेशानियों का निवारण हो जाएगा। अगर ऐसा लगभग 11 या 21 बुधवार करके देखेगा, अवश्य आपके कष्ट मिटेंगे। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि। बारहवें भाव में चंद्रदेव और बारहवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण के समय प्रतिकूल है। कारोबार के क्षेत्र में बाधा और परेशानी का संकेत है। आपके अपने ही आज आपके साथ विश्वासघात करेंगे। जीवन साथी से तकरार होगी, मानसिक उलझने और शारीरिक कष्ट का संकेत है। आज बहुत से कार्य के प्रति सतर्क रहना पड़ेगा, वाद विवाद से दूर रहना पड़ेगा और सरकारी मामलों में लापरवाही नहीं करें। विद्यार्थी और युवाओं के लिए कैरियर और एजुकेशन में परेशानी का संकेत है, सावधानी से काम करें। क्या करें? बहुत जरूरी है। पारिवारिक सलाह पर ध्यान दें, बड़े बुजुर्गों की सुने, उनके साथ बैठे, उन्हें प्रसन्न करने का प्रयास करें। क्या ना करें? व्यर्थ में किसी का अपमान ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में केवल 40% लाभ का संकेत है। कर्क राशि वालों, श्रद्धानुसार चावल, कच्चे चावल का दान करें, बड़ा शुभ रहेगा। नमन। बात करते हैं सिंह राशि। ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव है और ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचय समय अनुकूल है। महत्वपूर्ण कार्य को निपटाने का अवसर मिलेगा। कार्य में उन्नति होगी, धन लाभ होगा। घर और बाहर आपके व्यक्तित्व का प्रभाव बना रहेगा। मित्रों और स्वजनों के से मन में प्रसन्नता रहेगी।
आपके लिए बहुत उपयुक्त और बहुत ही लाभदायक समय आज एजुकेशन और कैरियर के हिसाब से। उच्च शिक्षा हासिल कर रहे विद्यार्थियों को अपनी क्षमता दिखाने का मौका मिलेगा और युवाओं को मनोवांछित लाभ की प्राप्ति होगी। क्या करें? पारिवारिक और सामाजिक कार्य में कंधा से कंधा मिलाकर परिवार के साथ खड़े रहें। क्या ना करें? गरीब और जरूरतमंद लोगों को अनदेखा ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है सिंह राशि वालों। श्रद्धा अनुसार गेहूं या गेहूं का आटा गरीब जरूरतमंद लोगों को दान में देना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं कन्या राशि। दसम भाव में चंद्रदेव है और दसम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्रों में संचरण करें। समय उत्तम है। कामकाज को लेकर, कारोबार को लेकर जो विघ्न बाधाएं परेशानी थी उसमें कमी आएंगी। नए कारोबारी संबंध बनेंगे। मार्केट में आपकी साख बढ़ेगी और मार्केट से मेहनत और परिश्रम के अनुकूल धन की प्राप्ति होगी। राजनीतिक और सामाजिक क्षेत्र में सफल होंगे, आर्थिक क्षेत्र में सफलता होगी, लोकप्रियता हासिल करेंगे, धन लाभ और सुख बना रहेगा, पिता का पूर्ण सहयोग मिलेगा, सुखद क्षण बीतेंगे। युवाओं को देश विदेश से नए अनुबंध प्राप्त होंगे जो भविष्य के बड़े लाभ देंगे। कठिन परिश्रम का मीठा फल मिलेगा, सफलता जरूर मिलेगी, मनोकामना जरूर पूरी होगी, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। क्या करें? अपनों के हित के कार्य करें, स्वजनों के हित के लिए काम करें। क्या ना अनावश्यक विवादों में ना पड़े। शुभ अंक पांच, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है कन्या राशि। सदा अनुसार हरी वस्तुओं का दान गरीब लोगों को करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। नमन। और बात करते हैं तुला राशि। नवम भाव में चंद्रदेव और नवम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करें। परिस्थितियों में बदलाव आएगा, कामकाज कारोबार में सुधार होगा और आय के साधनों की प्राप्ति होगी। पारिवारिक जिम्मेदारियां पूरी होगी, संतान की तरफ से सहयोग मिलेगा और संतान को आगे बढ़ने का अवसर भी मिलेगा। कार्य क्षेत्र में आपकी सतर्कता, आपकी मेहनत, आपके परिश्रम का फल आपको अवश्य मिलेगा। युवाओं को प्रयासों के अनुकूल सफलता मिलेगी, परिवार का पूर्ण सहयोग मिलेगा, मनोकामना पूर्ति होगी, विशेष परिश्रम का लाभ मिलेगा और विद्यार्थी वर्ग को अपनों का साथ और सहयोग की वजह से सफलता के अच्छे मौके मिलेंगे। क्या करें? थोड़ा सा सचेत रहे स्वास्थ्य को लेकर। क्या ना करें? कर्ज का लेन देन नहीं करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गुलाबी। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है तुला राशि वालों। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तनु रुद्र प्रचोदयात्। शिव गायत्री का पाठ करना बड़ा उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए चंद्रदेव अष्टम भाव में और अष्टम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्रों में है। समय प्रतिकूल है, मन में बेचैनी रहेगी, आर्थिक पक्ष कमजोर होगा, आजीविका संबंधी समस्या है, चाहकर भी स्वजनों का सहयोग नहीं मिल, मिल पाएगा और जीवन साथी के साथ टकराव और स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। आज दौड़ धूप है, परिश्रम है, संघर्ष है, लेकिन कार्य सफलता कम है, इसलिए धैर्य से काम करें।
मानसिक तनाव नहीं बढ़ने दें, नवीन पूंजी निवेश नहीं करें, धन का अपव्यय नहीं हो, इस पर काम करें। क्या करें? परिश्रम के साथ कार्यक्षेत्र में डटे रहें और अपने वे लोग जो आप पर विश्वास करते हैं उनकी सलाह पर ध्यान दें। क्या ना करें, व्यर्थ की चर्चाओं में आज नहीं पड़ना है। शुभ अंक एक, शुभ रंग पीला, भाग्य केवल आपके पक्ष में तीस परसेंट लाभ का संकेत है। वृश्चिक राशि वालों, आज के दिन ओम अंग अंगाकाराय नमः या मृत्युंजय मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं धनुराशि। सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचर करें। समय शुभ और उत्तम है। कार्यक्षेत्र की रुकावटें दूर होगी। कामकाज, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर के साथ साथ बैलेंस बनेगा। मेहनत और परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा। सामाजिक वर्चस्व बढ़ेगा। देश विदेश से अच्छे संबंध बनेंगे और यात्राओं का योग भी। प्रतिद्वंद्वी भी आज आपकी प्रशंसा करेंगे। नक्षत्र गणनाएं विद्यार्थियों और युवाओं को कैरियर के और शिक्षा के क्षेत्र में संपूर्ण परेशानी में निवारण का संकेत देगी। राजनीति के क्षेत्र में, बैंकिंग के क्षेत्र में, अर्थशास्त्र में अच्छे रिजल्ट बनेंगे और नौकरी में उन्नति का अवसर प्राप्त। क्या करें? जरूरतमंदों की मदद करें, क्या ना करें, बहुत जरूरी है, किसी के साथ दगा नहीं करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। धनुराशि वालों, श्रद्धानुसार चने की दाल गरीब और जरूरतमंद व्यक्ति को दान में देना आज शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि की, लेकिन उससे पहले आज के सुंदर उपाय। बहुत से मित्रों ने कहा कि साहब हम पति पत्नी एक साथ नहीं बैठ पा रहे, हमारी अनबन बहुत रहती, हम दोनों आपस में प्यार बहुत करते हैं लेकिन सामने आते ही टकराव हो जाते, क्या करें? ये उपाय किसी भी माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी को करना है। थोड़े से पीले चावल ले ले, पांच हरी इलायची ले ले, पीले रेशमी कपड़े में बांधकर अपने बेड पर जहां पति पत्नी सोते हैं वहां गद्दे के नीचे रख दे। पूर्णिमा तक रखना है। पूर्णिमा को इसको निकाल कर गणेश जी के मंदिर में अर्पित कर लीजिए और वहां कुछ प्रसाद चढ़ा दे। छोटा सा प्रयोग है, करके देखिए, अवश्य चमत्कार देखने को मिलेगा। नमूना है। अब बात करते हैं मकर राशि। छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण के समय उत्तम है। बाधा और परेशानियों का निवारण होगा, मनोबल मजबूत होगा, कामकाज कारोबार में उत्तम अवसर और विघ्न और परेशान से मुक्ति मिलेगी और राजनीतिक और नौकरी के क्षेत्र में उत्तम अवसर है। कानूनी मसले निपटेंगे, कर्जे से छुटकारा मिलेगा। कारोबार के क्षेत्र में मनचाही उन्नति होगी, नई मैत्री संबंध लाभप्रद रहेंगे, अतिथि आगमन का मौका मिलेगा, अतिथि सत्कार का मौका मिलेगा और शुभ समाचार भी प्राप्त। आज युवाओं का नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है कि युवाओं का भाग्य अनुकूल रहेगा। कंपटीशन में सफलता मिलेगी, व्यापार में सफलता मिलेगी, नौकरी में सफलता मिलेगी और वाणी की चतुराई से सारे काम आज वो कर लेंगे।
शिक्षा के क्षेत्र में भी अच्छा रहेगा। क्या करें? कार्य क्षेत्र में प्रयासरत है। क्या ना करें? दूसरों के मामले में बेवजह टांग ना अड़ाए। शुभ अंक चार, शुभ रंग ग्रे। भाग्य आपके में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। मकर राशि वालों, आज गरीब को कंबल का दान देना, गर्म वस्त्रों का दान देना उत्तम रहेगा। नमन है। और बात करते हैं कुंभ राशि, पंचम भाव में चंद्रदेव, पंचम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचर करें। गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि काम बनेंगे, धन की प्राप्ति होगी, सर्कल आपका बहुत अच्छा रहेगा, सोच सकारात्मक, बुद्धि निर्मल रहेगी, संतान पक्ष मजबूत होगा, एंटरटेनमेंट और पत्रकारिता के क्षेत्र में लाभ मिलेगा। लेकिन बहुत जरूरी, सरकारी अफसरों को नाराज नहीं करें, कार्यस्थल पर पूर्ण नजर रखें, पारिवारिक सहयोग बना रहे, इसके लिए अपनों को संतुष्ट करना बहुत जरूरी है। लेकिन युवाओं को कारोबार संबंधी परेशानी से मुक्ति मिलेगी, उन्हें नए प्रस्ताव भी मिलेंगे, रुके हुए धन की प्राप्ति होगी। युवाओं के लिए आज का दिन बड़ा शुभ है। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन उनके मन में उत्साह और उमंग रहेगा। क्या करें? समाज और पारिवारिक मांगलिक कार्यों में अपना पूरा योगदान दें। क्या ना करें? उत्साहहीन नहीं रहे। शुभ अंक पांच, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। कुंभ राशि वालों, श्रद्धानुसार देसी चना गाय को खिलाइए अपने हाथ से, अच्छा रहेगा। नमन। और बात करते हैं मीन राशि, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करें। समय प्रतिकूलता, परेशानी का समय। आज बनते हुए कार्य बिगड़ेंगे। शेयर मार्केट सट्टे में लगाएगा धन नुकसान देगा, हानि देगा। मानसिक तनाव है, पास पड़ोस से संबंध बिगड़ेंगे, चिकित्सा पे खर्चा है, सरकारी मामलों में परेशानी का संकेत और निजी संबंधों में उठा पटाखे। डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन। नए प्रस्तावों पर आज विचार नहीं करें। धन संबंधी चिंता है, आज कोई भी निवेश आपके लिए नुकसानदायक रहेगा। भूमि और वाहन का सौदा मोटा नुकसान देगा और विद्यार्थियों और युवाओं को शिक्षा और कैरियर में परेशानी का संकेत है। परिवार की बात नहीं मानी तो समस्या हो जाएगी। क्या करें? अपने दायरे में रह के कार्य, क्या ना करें, व्यर्थ के किसी बहकावे में नहीं आए। शुभ अंक सात, शुभ रंग पीला। भाग्य केवल आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत है। मीन राशि वालों, पका हुआ पपीता छील कर गाय को खिलाइएगा, दिन अच्छा बीतेगा। नमन है। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आकलन। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, शक, न उपनयन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही करेगा। मानो न मानो आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था, मेरे से कोई भूल हो गई तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है।
मनुष्य हूं और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।